Welcome to the Tar Education friends. Target all rounder के tar education में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज है 1 फरवरी 2022। देखेंगे अब तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। साथ में देखेंगे ये सभी Extra Facts जो आपको औरों से आगे रखेगा। इस क्लास का PDF आप tar education के इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और tar education के वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप सब इनसे ज़रूर जुड़ जाएं और वेबसाइट पर भी विजिट करें, वहां पे आपको बहुत सारे मटेरियल्स अन्य भी मिलेंगे। दोस्तों, प्रश्न यहाँ हिंदी इंग्लिश दोनों में है, ऑप्शंस भी हिंदी इंग्लिश दोनों में है। आपसे आग्रह है कि क्लास को अंत तक अटेंड करें, तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा। और पर क्लास परीक्षा उपयोगी लगे तो प्लीज़ Video को लाइक कर देंगे। अपना कुछ सेकंड्स देकर tar education की इन सभी क्लासेज को, सेशन को अपने अन्य ग्रुप, सोशल मीडिया जहां तक आपकी पहुंच है ज़रूर शेयर कर दें। आपकी कुछ सेकंड्स हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें। और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बस लाइक और शेयर जरूर कर देंगे दोस्तों। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का क्लास। दोस्तों, समय कुछ अपने हिसाब से नहीं चल रहा है, डेली क्लासेज जो है थोड़ा विलंब हो जा रहा है। मैं कोशिश करूंगा कल से सभी चीज़ें समय पर और सुचारू रूप से चले। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। पहला प्रश्न है, which campaign has been started recently by the Brihan Mumbai Municipal Corporation अर्थात BMC for public awareness against leprosy. हाल ही में बृहन मुंबई नगर निगम के निगम अर्थात बीएमसी के द्वारा कुष्ठ रोग के खिलाफ जन जागरूकता बढ़ाने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया गया है? सही जवाब है स्पर्श। स्पर्श अभियान शुरू किया गया है बीएमसी के द्वारा कुष्ठ रोग के खिलाफ जन जागरूकता बढ़ाने के लिए। ये बीएमसी मुंबई महाराष्ट्र में है। तो देखते हैं महाराष्ट्र के बारे में। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है और इस राज्य का स्थापना 1 मई 1960 में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं और राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी हैं। आइए ऑप्शन से हम लोग देखते हैं। ऑप्शन से आपको इसी प्रश्न पर आधारित अन्य ऑप्शन भी हैं जो कि हाल फिलहाल के न्यूज से अपडेटेड हैं, वो आपको बहुत कुछ देगा, ध्यान से देखिए। पहला ऑप्शन है स्पर्श तो हो गया इसका। सहाय, सहाय क्या है? तो ये हाल ही में झारखंड सरकार के द्वारा झारखंड सरकार के द्वारा एक स्कीम चलाया गया था, योजना था, माओवाद प्रभावित क्षेत्रों में, जिलों में युवा खेल प्रतिभा को बढ़ावा देने के लिए शुरू किया गया है झारखंड सरकार के द्वारा। उसी योजना का नाम है सहाय। झारखंड राज्य, झारखंड के राजधानी कहाँ है? तो रांची है। झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन है। और बाकी सब ये हो गया, झारखंड स्पर्श हो गया, सहाय हो गया। चलिए उन्नति ऑप्शन देखते हैं। उन्नति क्या है? तो उन्नति हाल ही में दिल्ली पुलिस के द्वारा, दिल्ली पुलिस के द्वारा एक अभियान, ये भी कैंपेन है, चलाया गया था। इसमें क्या होगा, युवाओं को शिक्षित किया जाएगा। समाज के कम, कमजोर वर्ग के में से जो बच्चे स्कूल छोड़ चुके हैं उनके कौशल प्रशिक्षण के लिए काम किया जाएगा और ये शुरू किया गया है दिल्ली पुलिस के द्वारा। दिल्ली पुलिस में आयुक्त कौन है, अर्थात दिल्ली पुलिस कमिश्नर अभी कौन है? तो राकेश अस्थाना है, राकेश अस्थाना। दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल हैं। और दिल्ली के उपराज्यपाल कौन है? अनिल बैजल हैं। ये सब फैक्ट्स आप याद रखिएगा। चलिए मिंदम मंजपाई ये क्या है? तो हाल ही में तमिलनाडु सरकार के द्वारा मिंजम मंजपाई ये योजना शुरू किया गया था। इससे क्या होगा? तो राज्य में कपड़े के थैलों का उपयोग के लिए बढ़ावा दिया जाएगा और प्लास्टिक के थैलियों का उपयोग न करने का अभियान चलाया जाएगा। तो ये तमिलनाडु सरकार के द्वारा शुरू किया गया योजना है मिंदम मंजपाई। चलिए अगला ऑप्शन सब देखते हैं। ऑप्शन सभी इसमें हो गए, उम्मीद करता हूँ ये आपको यहाँ तक पसंद आए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी के अध्यक्ष का कार्यकाल बढ़ाया गया है, उनका नाम क्या है? तो इसका सही जवाब है एम आर कुमार। पहले से अध्यक्ष चेयरमैन यही थे, इनका कार्यकाल अगले एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है, इसे याद रखिएगा। न्यू अपॉइंटमेंट में ये फिर से आ गया। एलआईसी के बारे में देखते हैं। एलआईसी अर्थात life insurance corporation of India, इसका स्थापना 1 सितंबर 1956 को और हेडक्वार्टर मुंबई है और चेयरमैन वही एम आर कुमार हैं, जिनका कार्यकाल बढ़ाया गया है अगले एक वर्ष के लिए। चलिए देखते हैं ऑप्शंस। ऑप्शन से ध्यान से देखिएगा, हाल फिलहाल के अपॉइंटमेंट से संबंधित हम लोग इसमें अपडेट देखेंगे। डॉक्टर वी अनंत नागेश्वरन, ये एक दो दिन पहले की न्यूज है। क्या बने हैं ये, इनको कहाँ नियुक्त किया गया है? तो ये भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर किसे बनाया गया है? मुख्य आर्थिक सलाहकार भारत के यही बने हैं डॉक्टर ए अनंत नागेश्वरन। तो ये सब आप याद रखिएगा। और ये ए अनंत नागेश्वरन किनका जगह लिए हैं? तो कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम का ये जगह लिए हैं, जो कि कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम जो हैं अपने इस पद को अब छोड़कर पुनः अध्ययन के क्षेत्र में लौटने का फैसला इन्होंने किया है। तो मुख्य आर्थिक सलाहकार ये हो गए बी अनंत नागेश्वरन। अच्छा, अभी वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन है। और अभी मुख्य केंद्रीय वित्त सचिव कौन है? तो टी वी सोमनाथ। ये सब फैक्ट्स आप बिल्कुल याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है जो भी मैंने इसमें बताया। वित्त सचिव टी वी सोमनाथ, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन, जो कि भारत की पहली महिला पूर्णकालिक वित्त मंत्री भी हैं, ये भी आप GK में याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन है एम एस सोमनाथ, ये क्या बने हैं? हाल ही में इसरो के इसरो के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं नए? एस सोमनाथ को इसरो के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। इसके पहले कौन थे? के सिवन थे। इसरो के बारे में देखिए, Indian Space Research Organisation full form होता है इसका। स्थापना इसका 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में। हेडक्वार्टर कहाँ है? कर्नाटक के बेंगलुरु में है। और चेयरमैन वही अब नए बन गए एस सोमनाथ, ये याद रखिएगा। चलिए, उर्जित पटेल क्या बनाए गए हैं? हाल ही में ए आई आई बी अर्थात एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट Bank के उपाध्यक्ष बनाए गए हैं उर्जित पटेल। उपाध्यक्ष, ध्यान दीजिएगा, उपाध्यक्ष बने हैं इसके उर्जित पटेल। उर्जित पटेल पूर्व में हम लोग के आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं, ये आप याद रखिएगा। और आरबीआई ए आई आई बी के बारे में हम लोग देख लेते हैं। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट Bank, इसका स्थापना कब हुआ था? 16 जनवरी 2016 में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? चाइना की राजधानी बीजिंग में, ये याद रखिएगा। और ये तो बनाए गए हैं उपाध्यक्ष इसका, तो इसके अध्यक्ष कौन है, प्रेसिडेंट कौन है? तो वो हैं जीन लिकुन। जीन लिकुन इसके प्रेसिडेंट हैं और वाइस प्रेसिडेंट हो गए उर्जित पटेल। ये सभी फैक्ट्स और ऑप्शन से फैक्ट्स आपको ये पसंद आया होगा, उम्मीद करता हूँ। आया है तो ज़रूर हमने जो रिक्वेस्ट किया चैनल के लिए लाइक और कुछ सेकंड्स देकर शेयर ये जरूर कर देंगे दोस्तों। और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी दबा दें, और पहले से कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में जारी पुस्तक फियरलेस गवर्नेंस किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है किरण बेदी, भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी और वर्तमान में पुडुचेरी के उपराज्यपाल किरण बेदी के द्वारा यह पुस्तक फियरलेस गवर्नेंस लिखा गया है। आइए ऑप्शन से हम लोग देखते हैं, चूंकि ये पुस्तक पर आधारित प्रश्न है, ये सब ऑप्शंस भी हम लोग कुछ हाल फिलहाल के नए पुस्तक जो रिलीज हुए हैं, विमोचन किया गया है उसके बारे में देखते हैं। रस्किन बॉन्ड, रस्किन बॉन्ड इन्होंने हाल ही में एक पुस्तक लिखा है a little little book of India. ये पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये रस्किन बॉन्ड के द्वारा, एक दो रोज पहले की न्यूज है ये, a little book of India ये लिखा गया है रस्किन बॉन्ड के द्वारा। रस्किन बॉन्ड कौन है? तो ये भारतीय मूल, ब्रिटिश मूल के एक भारतीय लेखक हैं रस्किन बॉन्ड, इन्होंने ये पुस्तक लिखा है। और बाकी इसके बारे में ये पुस्त, इस पुस्तक में उन्होंने ऐसे जिक्र किया है कि चौरासी वर्ष से ये अपने इंडिया में ही रह रहे हैं, तो उसी का चर्चा इन्होंने किया है कि किस तरह से बीता ये चौरासी वर्ष का इनका इंडिया में रहना, और काफ़ी चर्चित लेखक हैं ये। चलिए, तो ये पुस्तक लिखा गया है रस्किन बॉन्ड के द्वारा, ब्रिटिश मूल के भारतीय लेखक हैं। चलिए, तोहिन ए तुहिन ए सिन्हा, इन्होंने क्या लिखा है, कौन सी पुस्तक लिखा है? तो इन्होंने लिखा है the legend ऑफ बिरसा मुंडा, ये पुस्तक बिरसा मुंडा ये लिखा गया है तुहिन ए सिन्हा के द्वारा। इसमें बिरसा मुंडा की कहानी है जिन्होंने आदिवासी समुदाय के अधिकारी को लिए दमनकारी ब्रिटिश राज के खिलाफ साहसपूर्वक लड़ाई इन्होंने लड़ा था। तो the legends of Birsa Munda Tuhin A Sinha के द्वारा लिखा गया है। अगला है सलमान खुर्शीद, इन्होंने हाल ही में एक पुस्तक लिखा है सनराइज सनराइज ओवर अयोध्या। ये पुस्तक हालांकि काफ़ी विवाद में रहा था। सनराइज ओवर अयोध्या ये पुस्तक लिखा है सलमान खुर्शीद ने, जो कांग्रेस के नेता हैं, पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं। ये सब फैक्ट्स आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में जाने माने शिक्षाविद और सिखों के धार्मिक गुरु का निधन हो गया है, उनका नाम क्या है? सही जवाब है बाबा इकबाल सिंह। बाबा इकबाल सिंह अकाल एकेडमी अकल एकेडमी और के संस्थापक और सिखों के धार्मिक गुरु हैं बाबा इकबाल सिंह। इन्हीं का हाल ही में निधन हुआ है। बाबा इकबाल सिंह को भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान में से एक पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। इन्हीं का निधन हो गया है। चलिए ऑप्शंस हम लोग देखते हैं। ऑप्शंस में भी कुछ महत्वपूर्ण ऑबिचुअरी से संबंधित देख लेते हैं। निधन से अनिल औचट, ये जाने माने सामाजिक कार्यकर्ता और मराठी भाषा के लेखक थे, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है, याद रखिएगा। और सिंधु पाई सिंधु ताई सपकाल सिंधु ताई सपकाल ये अनाथ बच्चों की मां से प्रसिद्ध थीं, जाने माने सामाजिक कार्यकर्ता थीं, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। आपसे पूछा जा सकता है अनाथ बच्चों की मां से कौन प्रसिद्ध थीं जिनका हाल ही में निधन हुआ है और सामाजिक कार्यकर्ता भी थी, तो सिंधु ताई सपकाल। नेक्स्ट है शांति देवी, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। इनको शांति देवी नाम है लेकिन अलग से लुगड़ी या लुगदी कहिए, लुगदी देवी के नाम से प्रसिद्ध थी। ये भी प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता थी, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। ये माओवाद उड़ीसा के माओवाद क्षेत्र में शांति बहाल करने और जनजातीय लड़कियों की शिक्षा के विकास के लिए अहम योगदान इन्होंने दिया था। तो लुगड़ी देवी के नाम से प्रसिद्ध शांति देवी, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है, याद रखिएगा। चलिए चौथा प्रश्न हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किस दिन शहीद दिवस मनाया गया है? शहीद दिवस ये शायद मुझे लग रहा है कल के क्लास में भी मैंने शायद करा दिया था, खैर कोई नहीं। चलिए शहीद दिवस किस दिन मनाया गया है तो, तो इसमें बहुत कुछ महत्वपूर्ण आपको पॉइंट्स मिलेंगे दोस्तों, ये देखिएगा। शहीद दिवस मनाया गया है तीस जनवरी को। तीस जनवरी को शहीद दिवस जो मनाया जाता है वो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के पुण्यतिथि के, के पुण्यतिथि पर प्रत्येक वर्ष तीस जनवरी को मनाया जाता है शहीद दिवस। इसी दिन तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को महात्मा गांधी का हत्या नथुराम गोडसे ने कर दिया था, जिस दिन को चिन्हित करने के लिए शहीद दिवस मनाया जाता है। एक महत्वपूर्ण और बात कि शहीद दिवस केवल तीस जनवरी को ही नहीं बल्कि तेईस मार्च को भी मनाया जाता है। तो ये इसी दिन भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई थी।
इस दिन को भी 23 मार्च को ये शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। आइए ऑप्शन से हम लोग देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण डेज यहाँ से। 25 जनवरी को क्या मनाया गया है? तो हाल ही में 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया गया है, 25 जनवरी को। चलिए मतदाता दिवस के बारे में हम लोगों ने बात किया तो कुछ महत्वपूर्ण जान लेते हैं चुनाव आयोग के बारे में। अभी मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो अभी सुशील चंद्रा हैं। और थीम क्या है राष्ट्रीय मतदाता दिवस का? तो थीम है थोड़ा लंबा है, चुनावों को समावेशी, सुगम और सहभागी बनाना। इंग्लिश में बोले तो मेकिंग इलेक्शंस इंक्लूसिव, एक्सेसिबल और पार्टिसिपेटरी। तो 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस शॉर्ट में ये जरूर याद रखिएगा। 25 जनवरी को एक और दिवस है महत्वपूर्ण, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस अर्थात national national tourism day, national tourism day, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस, ये भी 25 जनवरी को ही मनाया गया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, 26 जनवरी को क्या मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस ये 26 जनवरी को मनाया गया है। 24 जनवरी को क्या मनाया गया है? तो इस दिन राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया है 24 जनवरी को। पहली बार राष्ट्रीय बालिका दिवस 2008 में मनाया गया था, याद रख सकते हैं। और ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा मनाया जाता है 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस। तो ये सभी फैक्ट्स आपको पांचवें प्रश्न से मिले और ऑप्शन से भी। तो चलिए कल हम लोग कुछ डेज जनवरी के जो भी डेज रहे हैं उसका चर्चा हम लोग करेंगे। एक स्पेशल क्लास भी होगा जिसमें पूरे वर्ष के 2000 जनवरी 2021 से लेकर जनवरी 2022 तक के सभी महत्वपूर्ण डेज और थीम्स जो विषय रहेंगे उसके, ये सब हम लोग देखेंगे। इसका स्पेशल क्लास हम आज से कल में अपडेट करेंगे आपको, तो चैनल पर विजिट जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, पुनः मैं माफ़ी चाहता हूँ, समय थोड़ा अपने हिसाब से न चलने के कारण क्लास डेली लेट हो जा रहे हैं। आज भी क्लास लेट हुआ है, इसी कारण पाँच ही प्रश्न में एमसीक्यू मैंने फिट किया था और काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न नीचे भी लिस्टेड है। आप बने रहिए, एक्स्ट्रा फैक्ट्स के साथ हम लोग चर्चा करेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में आयोजित उड़ीसा ओपन 2022 का महिला एकल खिताब किसने जीता है? ये उन्नति हुडा ने जीता है। महिला एकल खिताब उड़ीसा ओपन 2022 का इन्होंने जीता है। और इसी के साथ वे जो उन्नति हुडा है, सुपर हंड्रेड टूर्नामेंट में जीत दर्ज करने वाली सबसे युवा बैडमिंटन भारत की बन गई हैं, ये याद रखिएगा। और उड़ीसा ओपन 2022 का पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? तो किरण जॉर्ज ने जीता है। तो देखिए ये अलग से स्पेशल क्वेश्चन हुआ, लेकिन इसीलिए मैं पॉइंट्स को आपको ध्यान से देखने के लिए कहता हूँ। ये अलग से प्रश्न हुआ लेकिन मैंने इससे संबंधित था तो इसी में डाल दिया है मैंने। तो पुरुष एकल खिताब उड़ीसा ओपन का किरण जॉर्ज और महिला एकल खिताब उड़ीसा ओपन 2022 का उन्नति हुडा ने जीता है। और इसका आयोजन कहाँ किया गया है उड़ीसा ओपन का? तो उड़ीसा के कटक में जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम है, वहीं पे किया गया है। और Orissa open 2022 badminton world federation के द्वारा आयोजित है, सुपर हंड्रेड टूर्नामेंट है ये आयोजित किया गया है। कहाँ? उड़ीसा के कटक में जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
छोटे महिला व्यवसायियों को सहयोग के लिए मेटा, जो कि फेसबुक को अब इस नाम से जाना जाता है, रिब्रांड किया गया है फेसबुक को मेटा के नाम से, ऐसे M E T A Meta. तो छोटे महिला व्यवसायियों को सहयोग करने के लिए फेसबुक ने या मेटा ने किसके साथ समझौता किया है? तो ये फीकी के साथ किया है और इसके तहत पाँच लाख छोटे महिला व्यवसायियों को उनके व्यवसाय में सहयोग किया जाएगा। चलिए, फीकी के साथ इसने समझौता किया है तो फीकी और फेसबुक के बारे में जान लेते हैं। फीकी, इसका फुल फॉर्म होता है Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. और एक होता है, इसी फीकी में एफ एल ओ जोड़ दिया जाए तो फीकी लेडीज ऑर्गेनाइजेशन हो जाता है। इसी के द्वारा वो काम सब किया जाएगा। फीकी की स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है। प्रेसिडेंट इसके संजीव मेहता हैं और डायरेक्टर जनरल महानिदेशक अरुण चावला हैं। फेसबुक जो अब मेटा के नाम से जाना जाता है, इसका स्थापना दो हज़ार चार में, हेडक्वार्टर इसका Menlo Park California United States है और सीईओ मार्क जुकरबर्ग हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में आयोजित ऑस्ट्रेलियन ओपन दो हज़ार बाईस में पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? तो ये राफेल नडाल ने जीता है ऑस्ट्रेलियन ओपन का पुरुष एकल खिताब। ये कहाँ के हैं राफेल नडाल? तो ये स्पेन के जाने माने टेनिस खिलाड़ी हैं और इन्होंने डेनियल मेदवेदेव, जो ये कहाँ के हैं? रूस के, इनको हराकर ऑस्ट्रेलियन ओपन दो हज़ार बाईस का पुरुष एकल खिताब जीत लिया है। राफेल नडाल का ये इक्कीसवां ग्रैंड स्लैम है और इसी के साथ सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम जीतने, ग्रैंड स्लैम टाइटल्स जीतने का रिकॉर्ड भी इनके नाम हो गया है, ये भी याद रखिएगा। और ये तो रहा पुरुष के बारे में। इसी में देखते हैं ऑस्ट्रेलिया ओपन के आ, महिला एकल खिताब किसने जीता है? तो ये है ऑस्ट्रेलिया के एशले बार्टी। एशले बार्टी इन्होंने अमेरिका के डेनायल कोलिंस को हराकर ऑस्ट्रेलियन ओपन दो हज़ार बाईस में महिला एकल खिताब जीत लिया है। एक दिन पहले ये न्यूज आ चुका था तो उसको मैं करा चुका था पिछले क्लास में, तो आज पुरुष वाला आया है, उसमें आपको फिर से इसको रिवीजन करा दिया मैंने। चलिए, तो आप ये सब ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में कुष्ठ विश्व कुष्ठ दिवस मनाया गया है, किस दिन? तीस जनवरी को। ये तीस जनवरी को प्रत्येक वर्ष नहीं होता है दोस्तों, ये जनवरी महीने के आखिरी रविवार, जो डेट भी पड़ जाए तो इस बार तीस जनवरी को पड़ा है। आखिरी रविवार को कुष्ठ यानी हैंसेन रोग के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। विश्व कुष्ठ दिवस का थीम क्या है दो हज़ार बाईस में, विषय क्या है? यूनाइटेड फॉर डिग्निटी, ये इसका थीम रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में आयोजित हॉकी वीमेन्स एशिया कप दो हज़ार बाईस किस देश के द्वारा जीता गया है? तो ये जापान के द्वारा जीता गया है। कौन सा? हॉकी वीमेन्स एशिया कप दो हज़ार बाईस। इसका आयोजन कहाँ हुआ था? तो ओमान की राजधानी मस्कट में किया गया था और भारत की तरफ से भी टीम इसमें शामिल हुई थी, तो उसने चीन को हराकर इस खेल में कांस्य पदक हासिल किया है, तो ये याद रखिएगा आप। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किस फिल्म ने एन एच आर सी कंपटीशन का पहला पुरस्कार जीता है? तो ये स्ट्रीट स्ट्रीट स्टूडेंट, ये पुरस्कार अकुला संदीप की फिल्म है ये स्ट्रीट स्टूडेंट, इसी ने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग द्वारा आयोजित सातवां लघु फिल्म पुरस्कार प्रतियोगिता में पहला पुरस्कार जीत लिया है। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में किसने होंडुरस, होंडुरस एक देश है दोस्तों, यहाँ की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ लिया है? तो ये जियोमारा कास्ट्रो, जियोमारा कास्ट्रो होंडुरस की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में शपथ लिए हैं। होंडुरस का राजधानी कहाँ है? तेगुसिगाल्पा। और मुद्रा क्या है? तो ये होंडुरन लिम लेम्पेरा, ये वहाँ की मुद्रा है, याद रखिएगा, वही सब आपसे पूछा जा सकता है। हाल ही में आयोजित अमेरिकन महिला पैन कप हॉकी चैंपियनशिप 2022 में किस देश ने जीता है? तो ये अर्जेंटीना ने चिली को हराकर ये खिताब अपने नाम किया है। और पैन एम महिला cup hockey championship Pan American hockey federation के द्वारा आयोजित अमेरिका का चतुष्कोणीय अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में किस दिन विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग, जिसे इंग्लिश में world neglected tropical disease day कहा जाता है, तो ये किस दिन मनाया गया है? तो ये 30 जनवरी को मनाया गया है। वैश्विक स्तर पर महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्वास्थ्य चुनौती के रूप में उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रत्येक वर्ष 30 जनवरी को यह दिवस मनाया जाता है। और पहली बार इस दिवस को मनाने का प्रस्ताव यूएई अर्थात संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO में रखा गया था और पहली बार 30 जनवरी 2020 को इसे मनाया गया था। ये सब फैक्ट्स भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में रिजर्व Bank ऑफ इंडिया ने किस Bank पर विभिन्न वित्तीय पाबंदियां लगाया गया है? तो ये in, Indian Mercantile Cooperative Bank Limited पर आरबीआई ने ये रिस्ट्रिक्शंस लगाया है। लखनऊ में ये सर्विस देता है ये Bank, इसी पर इसकी वित्तीय स्थिति ठीक न होने के कारण आरबीआई ने ये कदम उठाया है। और ये कदम किस आरबीआई के, देखिए बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 की सेक्शन 35A और 56 के तहत लगाया गया है। बैंकिंग वाले परीक्षाओं में ये डीपली अगर पूछा तो ये पूछ सकता है। चलिए रिस्ट्रिक्शंस आरबीआई ने लगाया है, इसके बारे में देखते हैं। RBI Reserve Bank of India headquarter Mumbai है, स्थापना 1 अप्रैल 1935 को और इसका राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। और राज्यपाल, सॉरी राज्यपाल गवर्नर इसके कौन है आरबीआई के? शक्तिकांत दास हैं, जो 25वें क्रम के गवर्नर हैं इसके। और आरबीआई में 4 डिप्यूटी गवर्नर होते हैं, एक हैं महेश कुमार जैन, माइकल देवव्रत पात्रा, एम राजेश्वर राव और टी रविशंकर। ये 4 डिप्यूटी गवर्नर हैं। और गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास, 25वें क्रम के हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं question of the day. Question of the day है, हाल ही में किसे भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो ये इसका सही जवाब आप, ये कल मैंने इस क्लास को, इस क्वेश्चन को कराया था, मुझे लगता है आज भी इसकी चर्चा शायद ऊपर हम कर चुके हैं एक बार, तो आंसर इसका जरूर आपको याद होना चाहिए, कमेंट में आंसर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज का क्लास आप लोग को परीक्षा उपयोगी लगे होंगे। यदि हाँ तो प्लीज़ Video को लाइक कर दें, और अपना कुछ सेकंड्स मात्र देकर tar education के सभी क्लासेज को, सेशन को शेयर जरूर कर दें आपकी जहाँ जहाँ पहुँच है। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे सभी क्लास के नोटिफिकेशन आपको पहले मिले, एक भी क्लास मिस ना हो। और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बस लाइक और शेयर जरूर कर देंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए good bye, all the best.